हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब channel LWD job में। भारतीय प्रबंध संस्थान उदयपुर की तरफ से वैकेंसी आई है, जिसमें सैलरी अलग अलग पोस्ट हैं तो सैलरी भी जो है वो अलग अलग है। थर्टी थाउजेंड से लेकर वन लाख तक सैलरी रहने वाली है। मास्टर डिग्री अगर आपने किसी भी सोशल साइंस सब्जेक्ट से किया है या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है तो यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसी हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं, यहाँ से जो है परमानेंट वैकेंसी भी आती है और कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी वैकेंसी आती है। ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है आपको I I M U Indian Institute of Management Udaipur. यहाँ पर आपको राइट यहाँ पर आप देखेंगे राइट साइड में सबसे ऊपर करियर सेक्शन है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। जितनी भी वैकेंसी हैं वो आपको सब यहाँ पर नज़र आ जाएंगी। जैसे कि सबसे ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर नॉन टीचिंग परमानेंट वैकेंसी है और नीचे देखेंगे तो कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर ये वैकेंसी है, ठीक है। और ये जो नोटिफिकेशन है पूरे नौ नोटिफिकेशन है, जिसमें से एक की डेट जो है वो निकल गई है, बाकी आठ जो नोटिफिकेशन है आप चेक कर सकते हैं। अगर आपने मास्टर डिग्री सोशल साइंस के किसी सब्जेक्ट से की है और भी क्वालिफिकेशन मांगी गई है तो इसके लिए डिटेल में एडवर्टीजमेंट देखना ही होगा। इसमें से कुछ को जो है मैं ओपन करके दिखा देती हूँ, हो सकता है आप यहाँ आवेदन कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सबसे पहले आप यहाँ देखें, research lead for national health research priority project. तो इसमें जो है क्वालिफिकेशन देखें आप, जैसे कि मास्टर डिग्री आपने सोशलॉजी से किया है या फिर कोई भी सोशल साइंस सब्जेक्ट से किया है। किसी में तो क्वालिफिकेशन के साथ में अनुभव मांग रहे हैं और किसी में फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपने सोशल वर्क में या सोशियोलॉजी में या किसी भी सोशल साइंस में आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, साथ में पाँच साल का अनुभव है community based health research with publication में, या फिर एमबीए वाले, पीएचडी इन पब्लिक हेल्थ वाले, एंथ्रोपोलॉजी वाले, हेल्थ केयर मैनेजमेंट या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा आपने जिसमें किया है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सैलरी आपको मैं यहाँ दिखा देती हूँ कि सैलरी जो है सेवेंटी फाइव थाउजेंड से लेकर वन लाख तक आपकी यहाँ पर रहेगी। कितनी सैलरी रहेगी तो ये तो अनुभव पर डिपेंड करेगा, जैसे कि इसमें अनुभव पाँच साल का मिनिमम मांगा गया है। इसमें जो है नंबर ऑफ वैकेंसी एक है। कोई भी कैंडिडेट अगर अप्लाई करने के इच्छुक हैं, टाइम पीरियड तो केवल ट्वेल्व मंथ का है। अगर आपका वर्क यहाँ अच्छा रहता है, यहाँ पर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है, तो आगे जो है ट्वेल्व मंथ के लिए फिर बढ़ा देते हैं, ठीक है। अप्लाई करने के लिए नीचे ऑप्शन है अप्लाई नाउ, इस पर क्लिक कर लेंगे। अब चलिए दूसरा मैं आपको दिखा देती हूँ। नंबर ऑफ वैकेंसीज तो सभी में अलग-अलग ही हैं। अब जैसे कि research assistant, teaching assistant, Indian Institute of Management Udaipur, तो इसके अंतर्गत जो वैकेंसी है इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं, तो इसमें मास्टर डिग्री या professional qualification in the relevant field with minimum 55% aggregate and some research experience. अब एक साल का भी अगर अनुभव है और कंप्यूटर एप्लीकेशन की नॉलेज है, इंग्लिश जो है अच्छे से आपको डिज़ायरेबल में है वैसे इंग्लिश, लेकिन इंग्लिश जो है वो आपको लिखनी आनी चाहिए। तो सैलरी जो है इसमें अनुभव और क्वालिफिकेशन पर ही जो है डिपेंड करेगी। अब इसमें क्वालिफिकेशन आपकी जैसे business policy and strategy, economics वाले कैंडिडेट, कॉमर्स वाले कैंडिडेट, मार्केटिंग, एमबीए वाले कैंडिडेट ये आवेदन कर पाएँगे इसमें, ठीक है। मास्टर डिग्री आपका इन किसी में भी रहा हो। उसके बाद नेक्स्ट जो वैकेंसी है इसी के अंतर्गत IIMU में, तो इसमें रिसर्च असिस्टेंट का जो पद है इसमें भी नंबर ऑफ वैकेंसी एक है, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है। एज लिमिट इसमें फीमेल कैंडिडेट को छूट है जितनी भी वैकेंसी है सभी में, लेकिन जनरल कैंडिडेट के जो मेल हैं कैंडिडेट उनकी 35 ईयर है। क्वालिफिकेशन इसमें मांगी गई है, the candidate should hold full time graduate degree in any discipline from any recognised university. तो केवल इसमें ग्रेजुएशन मांगी गई है, आपने तीनों साल जो है रेगुलर बेस पर किया हो। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन कोई कंपलसरी नहीं है। एक्सपीरियंस जो है इसमें कह रहे हैं कि post qualification experience in industry और academia of at least two year is desirable. तो अनुभव भी ज़रूरी नहीं है, केवल क्वालिफिकेशन आपकी जो है आपने ग्रेजुएशन की हो रेगुलर बेस पर किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हो। क्या-क्या जो है इसमें ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी तो वो यहाँ पर लिखा गया है। इसमें सैलरी जो है एज पर इंडस्ट्री नॉर्म्स के अकॉर्डिंग देंगे। अप्लाई नाउ. नेक्स्ट जो वैकेंसी है technical support for national health research priority project. एक ये जो वैकेंसी है अगर आपने नहीं देखी है, इसमें सैलरी जो है 25,000 से लेकर 31,000 है और अनुभव के आधार पर जो है सैलरी और भी अधिक हो सकती है। इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वो 18 है, 18 है इसमें वैकेंसी। क्वालिफिकेशन इसमें क्या मांग रहे हैं तो कंप्यूटर की तो नॉलेज होनी चाहिए और प्रोफेशनल विद एमबीबीएस या बीएएमएस या बीएचएमएस, या फिर यहाँ आप देखें बहुत सारे कैंडिडेट जो कि मेरे सब्सक्राइबर हैं जो कि सोशियोलॉजी से, सोशल वर्क से या फिर सोशल साइंस से पोस्ट ग्रेजुएट हैं, तो वो बिल्कुल इसमें अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसमें कोई अनुभव नहीं मांग रहे। ग्रेजुएट इन नर्सिंग है या डेंटल साइंस या बीटेक वाले, आप देख सकते हैं इसमें जो है अच्छे से आपको देखना है तभी आप अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के लिए आपको नीचे यहाँ पर आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर वैकेंसी है, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि this job contract will be for twelve month, बारह महीने के लिए होगी। Renewal for a additional two term of twelve month each based on satisfactory performance and project resource. तो आपकी परफॉर्मेंस पर डिपेंड करेगा कि आगे जो है नेक्स्ट ईयर के लिए जो है ये आपको आपके काम को देखते हुए जो है आपको और ट्वेल्व मंथ के लिए रखेंगे या नहीं। तो ये वैकेंसी मैंने आप लोगों को बता दी है। आपको वैकेंसी का पूरा नोटिफिकेशन देखने के लिए, अप्लाई करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे IIMU की, आपको लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। यहाँ पर करियर सेक्शन पर क्लिक करना है, दोबारा से आप देख लें। जो परमानेंट वैकेंसी है इनकी डेट जो है निकल गई, मुझे भी नहीं पता चला। और छः अक्टूबर लास्ट डेट थी इसमें ऑफिस असिस्टेंट की, जूनियर असिस्टेंट की, जूनियर इंजीनियर की, ईआरपी की, इसमें भी केवल मास्टर डिग्री ही मांग रहे थे बिना अनुभव के साथ में। अभी कॉन्ट्रैक्ट पोजीशन पर जो भी वैकेंसी है वो आप देख सकते हैं, यहाँ से वन से लेकर एट तक, ठीक है। नाइन वाला जो है ये भी निकल गया है। चलिए और भी वैकेंसी आती है तो आप लोगों को बताई जाएगी। इस वैकेंसी में किसी भी राज्य के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Thank you.